ये तो मैं पहले ही अपने ओपनिंग स्टेटमेंट में कहा कि जो congress पार्टी कहा करती थी, राहुल जी ने जो कहा था एक सप्ताह पहले कि lockdown पूरी तरह से फेल कर गया और lockdown से भारत के लोगों को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, तो ये तो सरकार की अब स्वीकारोक्ति है। जो राहुल जी कह रहे थे वही सरकार का भी निर्णय दर्शाता है कि lockdown फेल कर गया। और नहीं तो अभी तो कोई ऐसी स्थिति नहीं थी जहां केसेज दिनों दिन बढ़ते जा रहे हैं, मतलब हर दिन आठ हज़ार के लगभग अब केसों में इजाफा हो रहा है पूरे देश में, उसमें खोलने का निर्णय और पाँच सौ जब केसेज था तो उस समय बंद करने का निर्णय, ये तो अपने आप में कॉन्ट्रडिक्शन है।
लेकिन कॉलेज हो, स्कूल हो, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन हो, कोचिंग की बात हो रही है, लेकिन राज्य से सहमति के बाद।
अब राज्य भी सहमति देगी, वो ये तो निर्णय था प्रधानमंत्री जी का, भारत सरकार का निर्णय था। तो जब भारत सरकार ने निर्णय ले लिया तो ये तो अब औपचारिकता मात्र है। जहाँ ज़्यादा केसेज है वहाँ फिर भी मैं कहता हूँ कि वहाँ एहतियात बरतना चाहिए।
और नौ
खोलने में कोई साफ साफ एग्जिट पॉलिसी तो था नहीं भारत सरकार के पास। अब आनन फानन में बंद का भी निर्णय था, आनन फानन में खोलने का भी निर्णय है। ये ये दर्शाता है कि सरकार की तैयारी नहीं थी, न पहले थी न आज है।
नौ बजे से लेकर रात के नौ बजे से लेकर सुबह पाँच बजे तक कोई मूवमेंट की इजाज़त।
नौ बजे के बाद तो ऐसे भी जो लोग, बहुत कम ही लोग घर से निकलते हैं, नौ बजे तक तो लोग घरों में पहुंच जाते हैं। तो सुविधा के अनुसार खाली केवल कहने के लिए है कि रात को सारी एक्टिविटी तो नौ बजे के पहले ही है, शहर में, गांव में। गांव में तो लोग आठ बजे सब बंद हो जाते हैं अपने अपने घरों में। शहर में नौ बजे तक लोग चलता है मार्केट वार्केट। ये सब निर्णय जो है ये खोलने वाला है, ये अब केवल लोगों के आंख में धूल झोंकने जैसा है। आठ बजे तो दुकान ऐसे भी बंद हो जाती थी, चाहे खान मार्केट हो या मॉल्स हो, तो सारी एक्टिविटी बंद हो जाती थी।
और दूसरी तरफ जो पिटिशनर है बाबरी मस्जिद अयोध्या के मामले में उनका कहना है कि जो स्पेशल सीबीआई कोर्ट है उसको बाबरी मस्जिद डेमोलिशन केस को बंद कर देना चाहिए, इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए।
इसमें हम लोग भी कोई राजनीति नहीं चाहते हैं, लेकिन जो केसेज है वो कैसे बंद हो जाएगा? तो, तो इस तरह का सारे केसेज बंद हो जाना चाहिए। मंदिर निर्माण का अगर रास्ता प्रशस्त हुआ है, इसका मतलब ये मतलब थोड़ी है कि उसके पहले जो सारे केसेज हैं वो बंद हो जाए। और अगर ऐसा है तो आरएसएस सब बंद करा लें लोग।
और प्रधानमंत्री ने लेटर लिखा है, आज उन्होंने कहा है कि जो माइग्रेंट को जिस तरह की परेशानी और दिक्कतें हुई coronavirus से लड़ने को लेकर, उसको लेकर उन्होंने चिंता जाहिर की और दुख भी जताया।
तो प्रधानमंत्री जी तो ऐसी चिंता जाहिर करते ही रहते हैं, ये भी कोई नई बात नहीं है। एक तरफ अपने पॉलिसीज़ को साफ कर नहीं पाते हैं, तैयारी कर नहीं पाते हैं, उनकी पॉलिसीज़ के चलते ही तो लोगों की परेशानी हुई। और अंत में केवल क्षमा मांग लेने से कितने लोगों की जानें चली गईं।
कल ही मैं देखा हूँ टीवी पर एक आदमी ट्रेन में सफ़र करते हुए टॉयलेट उसका लाश मिला वापस। तो अब प्रधानमंत्री हैं, इस तरह से करके अपना सब कुछ साफ कर लेना, उन्हीं की गलती की वजह से, सरकार की पॉलिसीज़ की गलती की वजह से लोगों को दिक्कतें हुई, परेशानियां हुई।